प्रियंका चोप्रा जमशेदपुर की देसी गलियों में पली भड़ी लेकिन अब उन्हें ग्लोबल स्टार का तमगा मिल चुका है पहले उन्होंने बॉलिवूट को अपनी अदाओं से मधोश किया और अब हॉलिवूट में काबिलियत से चार्चान लगा दिये बात हो रही है हिंदी सिनेमा की देसी गल की जिनके दिल पर निक जोनस से पहले कई को स्टार्स ने दस्तक दी थी सबसे पहले असीम मर्चंट संग जुड़ा नाप प्रियंका चोपड़ा अब सिनिमा की दुनिया में एक अदम रख रही थी उस दौरान उनका नाम सबसे पहले असीम मर्चन के साथ जुड़ा था दरसल मॉडलिंग के दिनों में प्रियंका और असीम का अफियर था लेकिन बॉलिवुड डेब्यू के वक्त उनका ब्रेक अप हो गया था कहा जाता है कि मिस्स वर्ल्ड का खिताब जीतने के दौरान वह ब्रेक अप के दौर से कुसर रही थी उस वक्त प्रियंका इतनी जादा तनाव में रहती थी कि आत्महत्या तक करना चाहती थी हर्मन ने भी जीता था मन फिल्म लव स्टोरी दोहजार पचास में काम करते करते प्रियंका चोपड़ा और हर्मन बावेजा काफी करीब आ गये थे कहा जाता है ये रिष्टा करीब 5 साल तक चला लेकिन हर्मन का करियर फिल्मी ट्रैक से उतरते ही हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया शाहिद संग भी परवान चड़ाता है शाहिद कापूर और प्रियंका चोपड़ा के इश्क की खबरों ने तो इंडस्ट्री में तहलगा मचा दिया था हुआ यूँ था कि इंकम टैक्स की टीम ने एक बार प्रियंका चोपड़ा के घर पर सुबर सुबर रेट की थी और दर्वाजा शाहिद का पूर ने खोला था उस वक्त तो दोनों ही सितारों ने चुपड़ी साद ली लेकिन कई साल बाद शाहिद ने एक इंटर्व्यू में प्रियंका को डेट करने की बात कबूली थी चोरी चोरी चुपके चुपके अक्षा कुमार संग भी हुआ प्यार प्रियंका चोप्रा और अक्षा कुमार कई हिट फिल्मों में एक साथ नसर आ चुके हैं ओन स्क्रीन बनी इस केमेस्ट्री की चर्चा ओप स्क्रीन भी होने लगी कहा जाता था कि दोनों के अफेर की खबरों की जानकारी जब अक्षा की पतनी च्विंकल खना को लगी तो उन्होंने खिलाडी कुमार को प्रियंका के साथ जोड़ी बनाने से रोक दिया था किंग ओफ रोमैंस के साथ भी जुड़ा था ना बॉलिवुट की बहतरीन फिल्म डॉन का रीमेक बना तो उसमें प्रियंका चोप्रा और शारुक खान की जोड़ी नसर आई कहा जाता है कि फिल्म के शूटिंग के साथ साथ दोनों के बीच खिचड़ी भी पकने लगी और इसकी खबर लगते ही गौरी खान ने शारुक प्रियंका की जोड़ी को हमेशा हमेशा के लिए तोड़ दिया हॉलिवड पर भी लुटाया दिल हॉलिवड स्टार टॉप हिडलस्टन और प्रियंका चोप्रा के अफेर की भी चर्चा आम हो गई थी साथ फेरों के में बंद कर एक दूसरे को हमेशा हमेशा के लिए दोनों ने बांथ लिया